News 18 India.
Pakistan से आज दो बड़ी खबरें आ रही हैं। पहली खबर ये कि पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को साइफर मामले में 10 साल कैद की सजा सुना दी गई। और दूसरी खबर उससे भी बड़ी खबर है कि balochistan लिबरेशन आर्मी की बोलन और माच और उसके आसपास के इलाकों में पाकिस्तानी फौज से ज़बरदस्त झड़पें हुई और इस झड़प के दौरान balochistan लिबरेशन आर्मी का दावा है कि उसने पाकिस्तानी सेना के 10 से ज़्यादा जवान और माच शहर के पुलिस स्टेशन के एसएचओ को मार गिराया। साथ ही balochistan लिबरेशन आर्मी ने यह कहकर भी अफरा तफरी मचा दी कि उसने बोलन, माच और उसके आसपास के इलाकों में सड़कों पर इतना विस्फोटक लगा दिया है कि आम लोग सड़कों पर ना आएँ, अन्यथा उन्हें इसके गंभीर परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। तो सबसे पहले बात आज की पहली बड़ी खबर, पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को पाकिस्तान की एक विशेष अदालत ने साइफर मामले में 10 साल कैद बामुशक्कत सुना दी। इमरान खान को पिछले साल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था और उनके खिलाफ साइफर मामले के तहत केस दर्ज किया था। इस मामले, यह मामला यह है कि साइफर मामले के तहत उन पर यह आरोप था कि उन्होंने पाकिस्तान को आए एक गुप्त संदेश को डिकोड करते हुए आम जनता के सामने बता दिया और यह भी दावा किया गया था कि वो जो गुप्त संदेश था उसे पूरी तरह से वो इमरान खान के कब्जे में था और बाद में वो जो गुप्त केबल था वो सरकारी फाइलों में नहीं पाया गया और ये तमाम आरोप इमरान खान पे लगाए गए कि उन्होंने जो गोपनीयता का कानून है उसका उल्लंघन किया है और देश की गोपनीयता को भंग किया है, लिहाजा उन्हें इस मामले में पहले चार्जशीट किया गया। हालांकि शुरुआती दौर में हाईकोर्ट ने उन्हें इस मामले में जमानत दे दी थी, लेकिन बाद में इमरान खान फिर गिरफ्तार हुए और अब आज वहाँ की एक विशेष अदालत ने इमरान खान को 10 साल कैद बामुशक्कत बामुशक्कत सुना दी और इसके साथ ही इमरान खान का जो चुनाव लड़ने का सपना था फिलहाल वो टूट गया है, क्योंकि आने वाले 10 साल इमरान खान जेल में रहेंगे और वहाँ के जो वर्तमान प्रशासन है वो संभवतः सोच के खुश हो रहा होगा कि उनका एक बड़ा कांटा उनकी राह से हट गया है। लेकिन दूसरी खबर इससे भी बड़ी खबर है, क्योंकि वो खबर आई है balochistan से, जहां balochistan लिबरेशन आर्मी और पाकिस्तानी फौज की बोलन, माच और उसके आसपास के इलाकों में गद्देर रात जबरदस्त झड़प हुई। balochistan लिबरेशन आर्मी का दावा है कि उसने पाकिस्तानी सेना के एक कैंप पर हमला किया और उनके 10 फौजी जवान मार डाले। हालांकि पाकिस्तानी प्रशासन का कहना है कि उसने एक गुप्त सूचना के आधार पर balochistan लिबरेशन आर्मी के खिलाफ उसने एक मुहिम चलाई थी, उसने एक ऑपरेशन किया था और इस ऑपरेशन में उसने balochistan लिबरेशन आर्मी के कुछ आतंकवादियों को मार गिराया। हालांकि पाकिस्तानी सेना ने जो दावा किया है उसने balochistan लिबरेशन आर्मी के किन आतंकवादियों को मारा, ना तो उनकी कोई फोटो जारी की है, ना ही उनसे कुछ जो हथियार बरामद हुए हैं उनकी कोई फोटो जारी की है। लेकिन इसके जवाब में balochistan लिबरेशन आर्मी ने बाकायदा एक वीडियो जारी किया और उसमें स्पष्ट तौर पर दिखाया गया कि किस तरह से माच शहर में जो जेल है वहाँ पर उन्होंने रॉकेट से हमला किया और इसके अलावा उन्होंने वहाँ के जो लेवियस फौजी लेवियस कर्मचारी थे उनको भी उन्होंने बंधक बना लिया था और बाद में उन्हें ये कहकर रिहा कर दिया था कि वो उनके खिलाफ काम नहीं करेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि आखिर balochistan के लोग पाकिस्तानी सेना के खिलाफ क्यों हैं। दरअसल बात यह है कि balochistan में जो जो काफ़ी जो संपदा है, प्राकृतिक संपदा, उसका भंडार है। लेकिन अभी तक पाकिस्तानी पहले उसका दोहन कर रहे थे और उसके बाद जब balochistan के लोगों को लगा कि पाकिस्तानी उसका दोहन कर रहे हैं, उसका कोई फ़ायदा उन्हें नहीं मिल रहा है, तो उन्होंने उसका विरोध किया, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने चीन को वहाँ पर बुला लिया और चीन ने वहाँ पर अपने कई इक्विपमेंट्स लगा के अपनी कई परियोजनाएं शुरू कर दी और यानी प्राकृतिक संसाधनों का दोहन एक बार फिर से शुरू हो गया। आप इसको इस तरह समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि आपके पास कोई पेट्रोल का कुआं है और कोई दूसरा आदमी आके उस पेट्रोल के कुएं से पेट्रोल निकाले और वो आपको सौ रुपये लीटर दे और बाहर को अस्सी रुपये लीटर बेचे, यानी आपके पेट्रोल के कुएं का आपको कोई भी फायदा ना मिले। इन हालातों में balochistan के लोग मरने मारने पर उतारू हो गए और वहां पर balochistan liberation army का एक बड़ा जो है ग्रुप तैयार हो गया। हालांकि ये भी बात सत्य है कि पाकिस्तानी फौज लगातार balochistan के लोगों को उठाकर मारती मारती रही है और जो पाकिस्तान की की आर्मी पर आरोप है कि balochistan के लगभग डेढ़ सौ लोगों को, यानी पांच लोग प्रतिदिन उठाकर उनको प्रताड़ित करती है और मार देती है, ऐसा balochistan के लोगों का दावा है। लेकिन फिलहाल ये जो झड़पें हैं वो बता रही हैं कि अब चूंकि उन्होंने उनकी सड़कों पर कब्जा कर लिया था और इन सड़कों से कब्जा हटाने के लिए आज पाकिस्तानी फौज को अपने गनर हेलीकॉप्टर मैदान में उतारने पड़े और उसके बाद उन सड़कों को आज देर शाम खाली कराया जा सका। इसका साफ तौर पर मतलब है कि balochistan में आग एक बार पूरी तरह से फैल चुकी है और वो दिन संभवतः जब दूर नहीं है जब पाकिस्तान के हिसाब से एक बार फिर बांग्लादेश की तर्ज पर दो टुकड़े हो जाएंगे।